ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रोव सादर जैसी क्रश्न हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मिद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल यह राशीफल है 19 अगस 2030 शनिवार का दिन है स्रावन महा के शुक्लिपक्ष की तरतियाती थी है इस दिन मधुष्रवा तीज हरियाली तीज स्वारन गौरी तीज वरत रहेगा उत्रा फालगुणी नामक नक्षत्र होगा तथा कन्या राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पूरुदिशा में होगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस्पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा विश्यों को तो अद्रक खाकर के यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की प्रातह नो बजे से लेके साड़े दस बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगली कारिक्रम संपादित नहीं किया जाता है हलाकि राहुकाल का निर्ड़े आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई चैत्रों में माना जाता है और कई चैत्रों में नहीं भी माना जाता है और मीन ये छे राशियां सबसे दीब भागिशा ले रेने वाली है कारिक्षित्र में इनको उन्नती और प्रगती के उत्ता मौसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के सांथ साथ नई जुम्मेडारी नया काम इनको प्राप्त हो सकता है सुर्योदय सुबह 6 बच के 1 मिनिट पर होगा सुर्यास्त शाम को 6 बच के 47 मिनिट पर होगा चंद्रोदय साथ चालिस पर होगा चंद्रमा का अस्त 8 बच के 33 मिनिट पर होगा शुब मुहुत की यदि हम बात करें तो शनीवार का दिन ही और शनीवार के दिन सबसे पहला जो शुब मुहुत रहेगा वो सुबह साड़े साथ से नो बजे तक का शुब का चोगडिया रहेगा तथा दोपार बारा बजे से ले करके साड़े चार बजे तक चर लाब और अमरत तीनों चोगडियक क्रमश रह सुब फल्दाई आपके लिए सिद्ध होंगे इस समय आप कोई भी शुब काम करेंगे मंगल कारी करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संयोग बन सकता है तो कुल मिला करके मेश, मित्रुन, सिंग, तुला, धनुकुंब और मीन ये साथ राशियां सबसे अधिक भागिशाली लिने वाली है अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशिवालोगा दैनिक राशिवल बताने जा रहे हैं हमारे इस ज्यानवर्दक वीडियो को अंत तक जरू देखिएगा और देखने के बस्चार अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस समय उचित ग्रहस्तिती आपका सकारात्मक रवया आपके लिए महत्वपूर्ण उपलब्धियां प्राप्त करवाएगा समय का भरपूर्ण सद्व्योग करे रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ आपके संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य संबंदी महत्वपूर्ण योजना बनेगी धनलाब होगा नया काम आपका शुरू हो सकता है और उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में जाकर के यदि आप चावल का डान करेंगे तो आपका देन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशवरासी की राजनितिक तथा सामाजी कारियों के प्रती आपका रुजान बढ़ेगा और कुछ शुबह उसर भी आपको करिक्षितर में प्राप्त होंगे नय वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया है तो पैसा वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान हो जाएगा विध्यार्तियों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशक्ता है मित्रों के साथ घूमने पिड़ने तथा मन और अंजन में अपना समय व्यर्थ नस्ट न करना चाहिए इससे आपके महत्वपूर्ण काम अटक सकते हैं रुख सकते हैं और उपाई के रूप में यदि आप चने की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानसिक वा शारिरिक ठकाबट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रभा अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्था में सुधार होगा दिन आपका बहुत उत्तम साबित होगा और उपाई के रूप में भूजन में हरी सबजी का उप्योग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्वपूर्ण तथा उच्च पद आसीन व्यक्तियों के साथ आपकी मुलाकात होगी लंबी चर्चा होगी और जो चर्चा होगी आगे चल करके आपको ही फाइदा देगी और विरोधी आपके सामने परास्त हो जाएंगे कोई महत्वपूर्ण शुरुवात हो सकती है तथा धनलाब के उत्तम आउसर आपको मिल सकते हैं उपाई के रूप में दूध का डान यदि आप मंदिर में करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई जाबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की घर के संबंदिक कुछ कार्य योजना आपकी तयार होगी नया घर आप खरीद सकते हैं या नई प्रापर्टी आप खरीदने के बारे में वेचार विमर्ष करेंगे धार्मी कार्यों में आपकी विशेश रुची रहेगी परिवार के साथ अधिक्तम समय आपका व्यतीत होगा और थिक इसीती बहतर रखने के लिए बजट बना करके आपको चलना अवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदि आप मसूर की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की कोट कचेरी के मामलों में आपको फाइडा होगा और मनसिक तनाओं से आपको मुक्ति मिलेगी रिष्टेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी चतराई वा सूजबूच की तारीफ होगी लोग आपकी प्रसंसा करेंगे आपको मैं तथा सम्मान भी प्राप्त होगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की आवाज अवश्य सुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबूज तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई मांगली कारिक्रम संपन होने की योजिना बनेगी तथा रिस्तदारों की आबाद रही बनी रहेगी और उपाई के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या साधू संत को गुड़ और तिल का डान करेंगे तो आपका डिन शुफलताई सावित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासे की धार्मिक कारियों में आपका विशेस रुजहान रहेगा तथर समाज में लोग आपको पसंद करेंगे आपका रुद्बा बने रहेगा और लक्ष के प्रती आप एकागर जित रहेंगे सफलता आपको वश्च ही प्राप्त होगी नया वाहन नई वस्तु खरिदने के विशे में आप विचार बेमर्श कर सकते हैं उपाई के रूप में नहाते समय अपने नहाने के पानी में तीर्थ जल गंगा जल या कोई भी तीर्थ का जल डाल करके स्नान करेंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंग छे होगा भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की इस समय शारीरिक और मांसिक सुकून पाने के लिए धार्मिक और अध्यात्मिक कारियों में आपका रुजान रहेगा इस्थाई संपत्ती भूमी भवन वाहन की खरीत फरोक्त की कोई योजना चल रही है तो उसमें गंबीरता पुर्वक विचार करें इस समय परिसितियां आपके पक्ष में हैं किसी भी प्रकार का कोई यदि कागजी कारवाही आप करते हैं तो उसको ध्यान से पढ़कर के ही आ आपको हस्ताक्षर करना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्व चाहिए उपाई के रूप में यदि आप शंकर भगवान के मंदिर में काले तिल और गुड का दान करेंगे तो आपका रिंट शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्भ राशी की इस स नोकरी में नया आप काम नई जम्मेदारी मिलने का योग है पदो नती भी आपको प्राप्त हो सकती है आपको स्वभाव में सोमेतावा आदर्श बना करके रखना बहुत आवश्यक होगा उपाई के रूप में किसी भी ब्राम्भन को यदि आप चावल और दाल याने आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज दिन चरिया में परिवर्तन लाने के लिए अपनी रुची पूर्ण कारियों में आप समय व्यतीत करेंगे इससे आपको खुशिया प्राप्त होगी आपका भागिशाली अंक rich sup लगू साथ होगा भागिशाली रंग आपका आश्मानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाए तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको पताए हैं हमारे इस ग्यान वर्धक वी